तो वेलकम है दोस्तों, नमस्कार है आप सभी का। bbmku dhanbad में एग्जाम होने वाला है semester 2 में और इसमें आपका पहला पेपर है aec पेपर, ठीक है। इसको हम लोग जानते हैं language and communication skill English के नाम से, ठीक है। अब देख लेते हैं इसमें आपको क्या-क्या पढ़ना है और आपके एग्जाम में किस टाइप के क्वेश्चन आए हैं, ठीक है। तो ये 22-26 सेशन में पूछा गया पेपर है जो कि 50 मार्क्स का हुआ है, ठीक है। बोलिएगा किस यूनिवर्सिटी का क्वेश्चन है, तो झारखंड के एक यूनिवर्सिटी है उसी का क्वेश्चन है। बाद में नाम बताऊंगा, नाम बता दूं। ये आपका क्वेश्चन है skmu Dumka में, जो कि semester 2 aec paper English में पूछा गया था, ठीक है। semester 2 में aec paper English full marks था 50 और पास करने के लिए इसमें लाना होता है आपको 20 नंबर, ठीक है। और टाइमिंग होता है आपका इसमें डेढ़ घंटा, डेढ़ घंटा टाइमिंग मिलता है 90 मिनट। चलिए देखते हैं क्वेश्चन किस टाइप से रहते हैं। तो language and communication skill English, और ये सभी के लिए कंपलसरी है, चाहे आप आर्ट्स हो, कॉमर्स हो या साइंस हो, ठीक है। तो पेपर जो है आपका दो भागों में बटा रहेगा, group A and group B, ठीक है। यहाँ पे देखिए बोला गया है candidate are required to give their answer in their own words, यानी कि अ, अभ्यर्थी यथासंभव अपने ही प्रश्नों जो शब्द है उसका आंसर अपने ही शब्दों में करें, ठीक है। आगे देखते हैं तो फिर बोला गया है the figure in the margin indicate full marks, यानी कि हाशिए पे जो है आपके मार्क्स शो कर रहे हैं। आंसर ऑल द क्वेश्चन, सभी प्रश्नों के उत्तर दें, ठीक है। इसका मैंने थोड़ा गलती बताया, चलिए कोई बात नहीं। The candidate are required to give their answer in their own words as far as practicable, जहाँ तक संभव हो अभ्यर्थी अपने ही शब्दों में उत्तर दें, ठीक है, प्रायोगिक रूप से। अब देख लेते हैं तो पेपर आपका दो भागों में बटा है, group A and group B, ठीक है। मतलब हम लोग बोल सकते हैं कि आपका एक जो है, अ, ग्रामर के फॉर्म में बटा है और एक आपका लिखित के फॉर्म में बटा है, ठीक है। तो देखिए सबसे पहले क्वेश्चन नंबर 1, यहाँ पे आपका ग्रामर के 5 क्वेश्चन है, ठीक है। फिर क्वेश्चन नंबर 2, ये भी आपका 1 मार्क्स वाले 5 क्वेश्चन है ग्रामर के। एंड क्वेश्चन नंबर 3, ये भी आपका 1 मार्क्स वाले 5 क्वेश्चन है ग्रामर के फॉर्म में, ठीक है। यानी कि 15 मार्क्स आपका ग्रामर से है और बाकी जो है आपके 15 मार्क्स ग्रामर से, बाकी आपका जो है कितना बच जाता है 35 मार्क्स, ठीक है। इसमें से 35 में 5 मार्क्स आपका आएगा एक लिखने का छोटा सा 50 वर्ड का नोटिस, ठीक है, नोटिस लिखने का 5 मार्क्स का। तो ये हो जाता है 15 मार्क्स ग्रामर, 5 मार्क्स का आपका नोटिस, 20 मार्क्स। और बाकी जो 30 मार्क्स बचता है इसमें से 15 मार्क्स वाले क्वेश्चन होते हैं, ठीक है। तो चलिए हम लोग 15 मार्क्स वाले क्वेश्चन से शुरू करते हैं, किस टाइप से क्वेश्चन होते हैं। देखिए सबसे पहले क्वेश्चन नंबर 5, ये 15 मार्क्स का है, ठीक है। 15 मार्क्स वाले इसमें 2 क्वेश्चन है। इसमें हमारा जो क्वेश्चन है और नहीं ना है और नहीं है, तो इसमें हमारा क्वेश्चन है फाइव नंबर में, इसमें बोला गया है कि राइट अ लेटर, आपको एक लेटर लिखना है टू योर सिस्टर, अपनी बहन के पास, ठीक है। तो किस लिए, who is at home in village telling her about your first day in college, ठीक है। तो आपको अपनी सिस्टर के पास एक पत्र लिखना है, ठीक है, और पत्र में बताना है कि उसे कॉलेज में अपने पहले दिन के बारे में जिक्र करना है, ठीक है। क्या क्या है, कॉलेज कैसा है, कितना बड़ा है, कितने कैंडिडेट पढ़ते हैं, ठीक है, प्रिंसिपल कौन है, माहौल कैसा है, एनवायरनमेंट कैसा है, दोस्त कैसे हैं, ठीक है, इन सब के बारे में आपको डिस्कस करना है अगर आता है ऐसा तो, ठीक है। आगे देखते हैं। तो नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है कि write a letter to the editor the Hindustan Time, ये न्यूज़पेपर का नाम है द हिंदुस्तान टाइम्स, ठीक है। यहाँ पे कोई भी पेपर हो सकता है कि write a letter to the editor, आपको अखबार के संपादक, हिंदुस्तान टाइम के अखबार के संपादक के पास एक लेटर लिखना है, पत्र लिखना है, किसके लिए, तो कंप्लेन करना है, complaining about the bad road and drain in your locality, यानी कि जो आपका इलाका है यहाँ पे सर आ, बहुत जो सड़कें हैं बहुत ख़राब हैं और नालियाँ भर गई हैं, ठीक है। इसके कारण बहुत सारे प्रॉब्लम हो रहे हैं आपके एरिया में, बहुत सारे आदमी गिर रहे हैं, ठीक है, सड़क से, और जब भी आता है बरसात तो नालियाँ भर जाती हैं, इसके बहुत से प्रॉब्लम होते हैं, मच्छर पनपते हैं, ठीक है, इन सब प्रॉब्लम को बताना है, ठीक है। तो ये आपका पंद्रह पंद्रह मार्क्स का है और पंद्रह मार्क्स वाले क्वेश्चन का आंसर कीजिएगा तो यहीं से आप पास हो जाइएगा। तीस नंबर का है ना, अगर आप इसमें दस नंबर और इसमें दस नंबर लेते आते हैं तो इसी में आप पास, बाकी आपका बोनस, ठीक है। तो कम से कम पंद्रह मार्क्स का आंसर आपको कितना वर्ड्स में करना है, लगभग लगभग आप चार सौ शब्दों में करेंगे, यानी कि दो खड़ा पन्ना, ठीक है। दो खड़ा पन्ना में एटलीस्ट आपको करना है इसका आंसर, कम से कम दो खड़ा पन्ना, और अगर संभव हो तो तीन खड़ा पन्ना, लेकिन फिर टाइम नहीं बचेगा, इसलिए दो खड़ा पन्ना यानी कि चार पेज में आंसर करें तो आपको डेफिनेटली टेन से ज़्यादा मार्क्स मिलेंगे, दस से ज़्यादा, ठीक है। अब देखते हैं फाइव मार्क्स वाला जो नोटिस है इसमें किस टाइप के क्वेश्चन है। इसमें हमारा है पहला क्वेश्चन कि you have found an expensive watch in your college, और ये आपका है प्लेग्राउंड, ठीक है। तो मतलब आपका जो कॉलेज का प्लेग्राउंड है आपने एक बहुत महंगी घड़ी पा ली है, वैसे मिलेगा नहीं <laughs> आजकल आदमी घड़ी नहीं पहनता तो मिलेगा कहाँ से, ठीक है। तो बताना है कि draft notice in your not more than fifty word, तो आपको एक नोटिस लिखना है कि मैंने एक बहुत ही कीमती घड़ी पाया है भाई, किसका है बताइए, ठीक है, और कितने शब्दों में, तो ये आपको लिखना है पचास शब्दों में, ठीक है।
और हो सकता है बताना है कि घड़ी का कलर कैसा है, वेट कितना है, कौन सा कंपनी का है, ठीक है। टाइम तो सबका एक ही चलता है। <laughs> और, और क्या मॉडल नंबर बता दीजिएगा, ठीक है। चलिए आगे देख लेते हैं। हाँ, किस डेट को पाएँ वो डेट बता दीजिएगा, कहाँ पे पाएँ वो प्लेस बता दीजिएगा, ठीक है, अगर ऐसा कुछ पूछा जाता है तो। अगला है word given all details for the notice board you are Shyam या फिर श्यामा जो भी है ये नाम है of X Y Z college New Delhi. क्या बोला गया है यहाँ पे? यहाँ पे बोला गया है कि नोटिस बोर्ड के लिए आपको एक विवरण तैयार करना है, ठीक है, आप किसी भी कॉलेज में पढ़ते हैं उसके लिए। तो word given all details for more than, sorry for the notice board, ठीक है, U Shyam college in New Delhi. तो ये उतना बेटर टॉपिक नहीं है, मुझे लगता है यही बेटर टॉपिक है। तो आपको देखिए चुनने को दिया जाता है कि आप किसको बनाएंगे, ठीक है। फाइव मार्क्स वाले दो हैं, इसमें से किसी एक को बनाना है और पंद्रह मार्क्स वाले दोनों को बनाना है, ठीक है। अगर आपके एग्जाम में तीन गो आए तो दो को बनाना है, मतलब कुल मिला के पचास नंबर ही बनाना है, उससे ज़्यादा नहीं लिखना है, ठीक है। अब ग्रामर कुछ देख लेते हैं जो कि आए थे। क्वेश्चन नंबर वन में देखिए यहाँ पे है कि choose the most suitable word given in bracket, ठीक है। तो आपको जो सूटेबल वर्ड है उसको यहाँ से सिलेक्ट करना है। देख लेते हैं। तो यहाँ पे हमारा क्वेश्चन है कि हाउ इज द डैश, तो यहाँ पे क्या भरा आएगा, हाउ इज द वेदर. हम लोग बोलते हैं ना आज मौसम कैसा है, how is the weather today हो जाएगा यहाँ पे, तो वेदर, ठीक है, आज का मौसम कैसा है। यहाँ पे क्लाइमेट नहीं होगा और सीजन भी नहीं होगा, क्योंकि सीजन और क्लाइमेट एक दिन का नहीं होता है। क्लाइमेट मतलब हमारा जलवायु और सीजन मतलब ऋतु, ठीक है। नेक्स्ट है कि have you ever heard him laugh और स्माइल, ठीक है। तो इसका क्या हो जाएगा, देखिए हम लोग बोलते हैं ना कि उसे मतलब have you ever heard him, ठीक है, तो क्या बोलेंगे इसको यार, मुझे ना एक दो वर्ड ना समझ में नहीं आता है। चलिए तो इसका हो जाएगा यहाँ पे हैव यू एवर हियर्ड, क्या आपने कभी उसको आ, सुना है, किसके बारे में, तो लाभ है यानी कि हंसते हुए, स्माइल मतलब मुस्कुराते हुए बारे में। तो हम लोग क्या बोलते हैं, क्या आपने उसे कभी हंसते हुए सुना है, ठीक है, तो ये हो जाएगा लाभ, ठीक है। देखा जाए तो स्माइल भी बहुत मतलब दोनों सामने सामने का वर्ड है, तो यहाँ पे लाभ हो जाएगा, ठीक है। क्या आपने कभी उसको हंसते हुए सुना है, have you ever heard him laugh, ठीक है। आगे देखते हैं, नेक्स्ट हमारा सी नंबर है कि लेट अस, लेट अस यहाँ पे दो गो वर्ड है, एक है प्रोसीड और एक है आपका प्रेसिड, तो दो में से किसी वर्ड को चुनना है। Let us with the work on hand, ठीक है, यानी कि आइए हम आ, अपना काम को बढ़ाएंगे, किससे, तो प्रोसीड हो जाएगा, ठीक है, अपने हाथों से काम को बढ़ाएंगे तो यहाँ पे प्रोसीड हो जाएगा। प्रोसीड मतलब संपन्न करना या फिर काम करना। देखिए ये आपका वर्ड पावर पर डिसीजन करता है कि आपका पकड़ है या नहीं है, ठीक है। आगे देखते हैं तो हमारा क्या हो जाएगा, he is under the, he is under the दो गो वर्ड है, ठीक है। एक है इल्यूजन, इल्यूजन मतलब होता है आपका भ्रम, और एक है आपका डिल्यूजन, इसका मतलब होता है भ्रांति, ठीक है। तो पूछा गया है कि he is under the dash कौन सा आएगा word, that see that he is the best sportman, ठीक है। आप हम लोग नहीं बोलते तुम्हारा यह भ्रम है कि वह सबसे अच्छा खिलाड़ी है, तो देखिए भ्रम का हो जाएगा आपका ये इल्यूजन, ठीक है। ये टोटली डिपेंड करता है कि आपका वर्ड पावर कितना मजबूत है, इसी पे आपका ये क्वेश्चन बनेंगे, ठीक है। बाकी बीस नंबर लाना है पचास में। अगला है हमारा how much did this scooter, ठीक है। तो यू इसका क्या हो जाएगा कि इस स्कूटर की दाम कितना है, तो दाम को हम लोग क्या बोलेंगे, कॉस्ट, प्राइस या वैल्यू। वैल्यू मतलब होता है इसका मूल्य, प्राइस मतलब होता है कीमत छोटे चीज़ों के लिए, कॉस्ट मतलब हो जाता है महंगा बड़ी चीज़ों के लिए, ठीक है। जब महंगा महंगा चीज़ खरीदना हो तो हम लोग कॉस्ट का यूज करते हैं, प्राइस छोटा छोटा चीज़ के लिए। तो how much did this scooter cost you, ठीक है। आगे देख लेते हैं। तो नेक्स्ट यहाँ पे आपको क्वेश्चन दिए गए हैं और इसको सेंटेंस को सही करना है, करेक्ट द सेंटेंस, सेंटेंस है और ये आपको करेक्ट करने को मिलेंगे। आगे देखते हैं तो नेक्स्ट आपके ये फाइव क्वेश्चन है और यहाँ पे आपको फिल इन द ब्लैंक्स करने हैं, खाली वर्ड को भरना है। ये इजी है, पहले इसको करते हैं, ठीक है। तो इसमें हमारा ए नंबर है, तीन नंबर कि more than one passenger dash killed, ठीक है। यानी कि देखिए आजकल बहुत ज़्यादा घटना भी होता है ना, तो यहाँ पे बोला गया है कि एक से ज़्यादा जो है आ, मर गए पैसेंजर, ऐसे बोलना नहीं चाहिए लेकिन बल अब वर्ड दिया है तो क्या करेंगे, ठीक है। More than one passenger was were killed या वाज किल्ड, तो देखिए एक से ज़्यादा यहाँ पे पैसेंजर मर रहे हैं, ठीक है। तो more than one passenger was killed या वर किल्ड, क्या होगा यार, more than one passenger was killed, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए मुझे लग रहा है यहाँ पे वेर सही होगा, ठीक है। एक से ज़्यादा पैसेंजर, एक से ज़्यादा यात्रियों की मौतें हो चुकी हैं। आगे देखते हैं नेक्स्ट है आपका the Japan dash hard working. The Japan क्या है, हार्ड वर्किंग देश है, तो यहाँ पे क्या आएगा, आर या इज, ठीक है। दोनों का मतलब होता है है। तो the Japan are hard working नहीं, the Japan is hard working होगा, ठीक है। आगे देखते हैं नेक्स्ट, तो हमारा क्वेश्चन है अगला, यहाँ पे आपको फिलअप करना है नन ऑफ द कैंडिडेट, ठीक है।
और यहाँ पे भरना है none of the candidate dash has have. तो देखिए none of the candidate have होगा कि एक भी कैंडिडेट जो है अपियर नहीं हुआ, अपियर फॉर द इंटरव्यू, ठीक है, साक्षात्कार के लिए एक भी कैंडिडेट उपस्थित नहीं हुआ, none of the above candidate have appeared for the interview, ठीक है। अगला है हमारा यहाँ पे डी नंबर डैश, और ये क्वेश्चन है your hair dash turned grey, ठीक है, यानी कि आपका जो बाल हैं वो सफ़ेद हो रहे हैं, ठीक है, तो हैव होगा या has, your hair has turned grey, आपके जो बाल हैं वह सफ़ेद हो रहे हैं, ठीक है। आगे देख रहे हैं नेक्स्ट है आपका यहाँ पे पांचवा क्वेश्चन, द कैटल, कैटल मतलब होता है मवेशी, ठीक है, the cattle is are grazing in the field, यानी कि जो मवेशी हैं मैदान में चर रहे हैं, तो आर हो जाएगा क्योंकि कैटल यहाँ पे बहुत सारा है, तो कैटल के साथ आर का यूज करेंगे, the cattle are grazing in the field, ठीक है। आगे देख लेते हैं, एक मिनट, द कैटल इज होगा यार, सॉरी, क्योंकि कैटल जो है ना ये ग्रुप ऑफ क्या बोलते हैं एनिमल है, ठीक है, तो यहाँ the cattle is grazing in the field होगा, ठीक है, आर नहीं होगा, ठीक है, सॉरी। आगे देख लेते हैं नेक्स्ट, तो यहाँ पे हमारा ये वाला बचता है correct the following sentence, sentence को करेक्ट करना है। पहला है will I turn the right on, ठीक है, तो इसको सही रूप से सेट करना है, I will turn the right, sorry इसका हो जाएगा I will turn on the right, ठीक है, पहले आएगा आई, फिर आएगा विल टर्न, ठीक है, कहाँ गया, टर्न ऑन द राइट, ठीक है, या लाइट है, I will turn on the light, मैं लाइट की ओर मुड़ूंगा। नेक्स्ट है आपका यहाँ पे she dislike me coming late, ठीक है, तो यहाँ पे हो जाएगा she coming late, she coming late, क्या हो गया, she coming late dislike me. तो देखिए यार मुझे भी दिक्कत हो रहा है क्योंकि आ, मैंने भी मतलब मेरा भी इंग्लिश उतना मजबूत नहीं है, ठीक है, she dislike me coming late, तो इसको आप लोग सॉल्व कर लीजिएगा, ठीक है, मैं यहीं तक रखता हूँ क्योंकि ये वर्ड्स मुझसे नहीं बन रहे हैं। चलिए जो भी है तो आप लोग अपना तैयारी कर लीजिएगा, और अगर आपका ग्रामर अच्छा सा स्ट्रॉन्ग नहीं है, ठीक है, मेरी तरह, तो आप इस पर फोकस कीजिएगा ज़्यादा, ये वाला पोर्शन जो कि थर्टी फाइव मार्क्स का आएगा, इसी से आपका आ, मतलब इनफ है यार। यहाँ पे अगर आप थर्टी फाइव मार्क्स में थर्टी नंबर लेते आते हैं या फिर ट्वेंटी फाइव मार्क्स लेते आते हैं, और यहाँ पे पंद्रह में से कम से कम दस तो आ ही जाएगा ना, ठीक है, तो तीस और दस चालीस नंबर हो जाएगा, ठीक है। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, थैंक यू, बाय। और इसका PDF मैं वीडियो का डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, ठीक है। हाँ, एक भी क्वेश्चन मत छोड़िएगा, कुछ ना कुछ लिख ही दीजिएगा ज़रूर, और नहीं लिखिएगा तो फिर पास करना वो भी मुश्किल हो जाएगा, ठीक है।
बाय। और एक चीज़ दोस्तों देखिए, मैं आप लोग का हेल्प इसी कारण कर पाता हूँ क्योंकि ये क्वेश्चन कोई ना कोई हमें भेजता है, इसलिए आप लोग का जब एग्ज़ाम हो जाए तो अपना क्वेश्चन पेपर प्लीज़ इस नंबर पे सेंड कर दीजिएगा, ठीक है। नवासी छियासी साठ पचहत्तर इकतालीस, केवल व्हाट्सएप चलेगा इसमें, ठीक है। अगर कोई एग्ज़ाम से रिलेटेड भी क्वेश्चन हो तो आप हमें इसमें पूछ सकते हैं, ठीक है। और हाँ, हाँ ये केवल उन्हीं के पास होना चाहिए, मतलब मिसयूज मत कीजिएगा नंबर का, ठीक है। हाँ, एग्ज़ाम होने के बाद अपना क्वेश्चन पेपर ज़रूर सेंड कीजिएगा। Thank you, bye, ठीक है, ऑल द बेस्ट, अच्छे से एग्ज़ाम दीजिए।